नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे और घर रहकर अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो बच्चों, आज मैं आपको आपकी हिंदी की पुस्तक झिलमिल से पाठ साझे की खेती का अभ्यास करवाऊंगी। चलिए शुरू करते हैं शब्दार्थ से। पहला है डग भरना। डग भरना का अर्थ होता है कदम बढ़ाना। हमारा दूसरा शब्द है बबूला। बबूला होता है बाजरे का भूसा। तीसरा शब्द है मढ़ाई। मढ़ाई होता है भूसे और अनाज को अलग करना। हमारा अगला शब्द है सिरटे। सिरटे का अर्थ होता है बाजरे का दानेदार हिस्सा। और हमारा आखिरी शब्द है लामणी। लामणी होता है फसल की कटाई। जब कोई भी फसल पक कर तैयार हो जाती है तब लामणी की जाती है, यानी कि फसल की कटाई की जाती है। आइए चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या भाग है, कोआ रोज उसी पेड़ पर क्यों आने लगा? कोए ने देखा कि उस पेड़ पर एक चिड़िया रहती है, वह बहुत भोली और मेहनती है, उससे बहुत आसानी से सभी काम करवाए जा सकते हैं, इसलिए चिड़िया से दोस्ती करने के लिए कोआ रोज उस पेड़ पर आने लगा। खैर प्रश्न है, कोए ने क्या कहकर चिड़िया को खेती करने के लिए राजी किया? कोए ने चिड़िया से कहा कि हम दोनों दाना चुगने के लिए सारा दिन इधर उधर भटकते रहते हैं, क्यों ना हम पेट भरने के लिए खेती करना शुरू करें। इस प्रकार पेट भरने की बात कहकर कोए ने चिड़िया को खेती करने के लिए राजी किया। गै प्रश्न है, चिड़िया के खेत चुनने से लेकर फसल पकने तक के कामों को क्रमानुसार लिखिए। आपको क्या करना है, आपको कुछ शब्द दिए हैं जैसे मढ़ाई, लामणी, बिजाई, हल चलाना। आपको इनको क्रम से लगाना है कि पहले क्या किया गया और बाद में क्या हुआ। तो सबसे पहले हल चलाना आएगा, हल चलाने के बाद होगी उसमें बिजाई, फिर होगी लामणी और फिर होगी मढ़ाई। यह प्रश्न है, कोआ चिड़िया के साथ काम करने क्यों नहीं जाता था? कोआ कामचोर तथा आलसी था, वह बिना परिश्रम किए फसल को पाना चाहता था, इसलिए वह चिड़िया के साथ काम करने के लिए नहीं जाता था। आगे बढ़ते हैं आपकी बात पर। क्या भाग है, यदि कोए के स्थान पर आप चिड़िया के साथ साझे की खेती करते तो क्या-क्या करते? यदि कोए के स्थान पर चिड़िया के साथ मैं साझे की खेती करता तो इस काम में उसकी पूरी सहायता करता। मैं चिड़िया के साथ खेत में जाता, उसके साथ हल चलवाता और बीज बोने में उसकी सहायता करता। मैं फसल की कटाई और मढ़ाई भी करवाता। खै भाग है, कौए ने बबूले का ढेर चुना। जब उसे उसकी असलियत पता चली होगी तो क्या हुआ होगा? कौए ने बबूले का ढेर चुना। इस बारे में जब उसे उसकी असलियत पता चली होगी तो उसे अपनी मूर्खता का पता चला होगा। उसे अपने आप पर बहुत पछतावा हुआ होगा और अपने आप को बहुत कोसा होगा। लेकिन आप तो जानते ही हैं कि वो खेत में एक भी दिन नहीं गया, इसलिए उसको ये पता ही नहीं था कि बाजरे में और बबूले में किसकी अहमियत ज़्यादा है। गै भाग, अनुमान लगाकर बताइए कि कोए ने बबूले के ढेर को क्यों चुना होगा। मेरे अनुमान से कोए ने बबूले के ढेर को इसलिए चुना होगा क्योंकि बाजरे की ढेरी छोटी थी जबकि बबूले का ढेर बड़ा था। यह भाग है। जब भी चिड़िया ने कौए को काम करने के लिए बुलाया, उसने कोई न कोई बहाना बना दिया। सोचकर बताएँ उसने कौन कौन से बहाने बनाए होंगे। जब भी चिड़िया ने कोए को काम करने के लिए बुलाया, कोए ने पानी पीने का, मक्खन रोटी खाने का तथा ज़रूरी काम का बहाना बनाया होगा। आगे है, क्या आपने कभी कोई पौधा लगाकर उसकी देखभाल की है? यदि हाँ तो अपने पौधे के बारे में बताइए। पौधे का नाम आम का पेड़। कब लगाया? एक साल पहले। कैसे देखभाल की? समय पर खाद और पानी देकर। अब वह कितना बड़ा है? अब वह काफ़ी बड़ा हो गया है। उसे देखकर आपको कैसा लगता है? बहुत खुशी होती है। आगे है भाषा की बात। कै भाग। चिड़िया ईमानदार थी। इस वाक्य में ईमानदार शब्द ईमान जमादार से बना है। ऐसे ही कुछ और शब्द बनाएँ, जैसे समझ जमादार समझदार, खबर जमादार खबरदार, दाग जमादार दागदार, पहरे जमादार पहरेदार। ख भाग है, कोई ने आव देखा न ताव, झट से उड़कर बबूले के ढेर पर जा बैठा। आव देखा न ताव एक मुहावरा है जिसका अर्थ है बिना सोचे समझे। इस मुहावरे का प्रयोग करते हुए कुछ वाक्य बनाएँ, जैसे जब भूकंप आए तो आव देखो न ताव, तुरंत घर से बाहर निकल जाओ। जब मैं स्कूल से घर देर से पहुँचा तो माता जी ने आव देखा न ताव मुझे डांटने लगी। प्यासे कौए ने आव देखा न ताव, झट से घड़े पर जा बैठा। तो बच्चों, ये था आपका पाठ साझे की खेती। आशा करती हूँ आपको सब समझ आ गया होगा और आगे भी ऐसे ही वीडियोस के द्वारा पढ़ाई जारी रखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।